नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, स्मार्टफोन की फील्ड में हर दिन कुछ नया आता है और मैं अपने चैनल पर हमेशा की तरह आपको अनबॉक्स करके कुछ नया दिखाने की कोशिश करता हूं। लेकिन बात आती है अगर एक ऐसे फ़ोन की जिसका बैटरी बैकअप काफ़ी लंबा हो, जो कि काफ़ी हद तक रिलायबल हो कॉलिंग और मैसेजिंग और इन सब चीज़ों को लेकर, और अगर आप कहीं ट्रैवल पर जा रहे हैं जहां पर 8-10 दिन चार्जिंग का इंतजाम नहीं है और आपको एक ऐसा फ़ोन चाहिए जो कि आपका चलता रहे 8-10 दिन लगातार, तो कहीं ना कहीं हमें याद आते हैं अपने वो पुराने फीचर फ़ोन जिनका हम लोग इस्तेमाल किया करते थे, वो बटन वाले फ़ोन। तो कहीं ना कहीं समय के साथ साथ वो गायब से हो गए, लेकिन आज भी हमें उनकी काफ़ी ज़्यादा याद आती है, उनका यूज़र्स फील होते हैं कि काश वो मेरे पास होता। तो अगर आप कुछ ऐसा ही खरीदना चाहते हैं एक बजट में रहकर, तो itel आपको देता है मैजिक 2 4G का ये बॉक्स, जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। दोस्तों, इसे आप एक फीचर फ़ोन नहीं कह सकते, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर है ये एक ऐसा सुपर फ़ोन जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल के फीचर्स के साथ आता है। दोस्तों, जो नॉर्मल आपको फ़ोन्स देखने को मिलते थे वहाँ पर आपको 2G का सपोर्ट देखने को मिलता था, लेकिन ये फ़ोन आपको 4G provide कराता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं इस फ़ोन के अंदर, 4G, WiFi, WiFi hotspot, इनके बारे में डिटेल से बात करेंगे, लेकिन फटाफट कराते हैं इसे ओपन और देखते हैं क्या खास रहेगा इस बॉक्स में आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं itel की तरफ से आने वाले इस मैजिक 2 4G के इस बॉक्स को। सबसे पहले अगर आप इस बॉक्स पर नज़र डालेंगे तो काफ़ी खूबसूरत सी पैकिंग यहाँ पर आपको दे रखी होती है। फ़ोन यहाँ पर आपको एकदम अलग से दे रखा होता है, यहाँ पर एकदम ट्रांसपेरेंट जो है शेप में, तो ये चीज़ काफ़ी कमाल की लगेगी। सामने की तरफ आपको इस फ़ोन के जो की फीचर्स रहते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको डुअल वोल्टी का सपोर्ट मिल जाता है, साथ में आप जो है इसका इस्तेमाल एक Wi-Fi Hotspot की तरीके से भी कर सकते हैं और किंग वॉइस का यहाँ पर आपको सपोर्ट दे रखा है। ये तीन इसके की फीचर रहते हैं जो कि काफ़ी गेम चेंजिंग होने वाले हैं। साइड में भी हालांकि यही फीचर्स आपको दे रखे होंगे, जहां पर आपको एक चीज़ और मेंशन हो जाती है कि यहां पर आप इसे Wi-Fi के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको जो है वन टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट के लिए लिखा हुआ है, जो लगभग एक साल तक अगर स्क्रीन में कोई दिक्कत आती है तो आप इसकी स्क्रीन को चेंज करा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये चीज़ यहाँ पर रहती है। बाकी बॉक्स तो बड़ा ही प्यारा सा लग ही रहा है। पीछे की तरफ भी आपको जो है बॉक्स में बॉक्स में जो है एक फ़ोन की छोटी सी इमेज दे रखी होती है, जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फटाफट फ़ोन को बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि भाई यहाँ पर क्या क्या खास रहता है। तो फ़ोन ये रहता है आपका, जो कि देखने में बड़ा ही प्यारा लग रहा है। तो इसके लुक के बारे में तो हम लोग बाद में बात करेंगे, साइड में रखते हैं निकाल कर। फिलहाल एक बार इसकी एसेसरीज़ को देख डालते हैं। तो यहाँ पर एसेसरीज़ में सबसे पहले तो आपको ये बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि इस फ़ोन की जान होने वाली है। तो कहीं ना कहीं इस बैटरी को बाहर निकालते हैं, काफ़ी स्लिम सी रहती है और लाइट वेट भी है। और इसकी अगर हम कैपेसिटी की बात करते हैं तो ये आपको लगभग उन्नीस सौ एम एच की देखने को मिल जाती है। यानी कि यहाँ पर जो इसकी बैटरी होने वाली है, एक नॉर्मल फीचर फ़ोन को अगर देखा जाए तो उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा रहती है। स्टैंड बाई टाइम, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि यहाँ पर आपको 24 दिनों का रहता है, तो ये अपने आप में एक बड़ी बात रहेगी। तो ये चीज़ कमाल की होने वाली है। साथ ही अगर आप इसमें हॉटस्पॉट भी यूज़ करते हैं तो ये लगभग आपको साढ़े आठ घंटों तक का यहाँ पर जो है आप इसमें लगातार हॉटस्पॉट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फटाफट इसे निकाल लेते हैं बाहर। ये रहता है आपका प्यारा सा चार्जर, जो कि आपका माइक्रो यूएसबी बेस्ड होने वाला है। तो इस चार्जर को अगर आप देखेंगे तो इसकी कॉर्ड भी काफ़ी लंबी सी लग रही है। एक बार ओपन भी कर लेते हैं इसको। तो ये चीज़ काफ़ी सही रहती है। यहाँ पर आपको जो है माइक्रो यूएसबी देखने को मिल गई है, जिसकी वजह से काफ़ी बेहतर रहेगा। तो अगर आप पावर बैंक वगैरह से भी चार्ज करना चाहते हैं फ़ोन को तो बड़ी ही ईजिली हो जाएगा। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा कमाल की रहती है। कॉर्ड भी काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर आपको इसकी लेंथ दे रखी होती है। तो इसे भी फिलहाल साइड में रखते हैं और देखते हैं कि भाई बॉक्स के अंदर और क्या क्या रहता है। तो ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क दिख रहा है जो कि ये अंदर की तरफ रहेगा, तो इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक क्विक स्टार्ट गाइड और यूज़र मैनुअल वगैरह दे रखी होती है, जिसे कि आप यहाँ पर एक बार देख सकते हैं। तो इसे निकाल के रखते हैं साइड में। और कमाल की चीज़ तो ये चीज़ आपकी रहती है, यानी कि बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं ये प्यारे से ईयरफोन, जो कि अपने आप में एक कमाल बात होने वाले हैं। तो आजकल बॉक्सेस के अंदर में ईयरफोन देखने को मिल जाते हैं, तो ये अपने आप में एक बड़ा जो है अलग सी फीलिंग होती है और यहाँ पर देखने को मिले हैं तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर रहेगी। तो फिलहाल अभी हम लोग जो है सामान को साइड कराते हैं। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल गई हैं बॉक्स के अंदर। फ़ोन को सेटअप कर लेते हैं और यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि 4G का सपोर्ट दे रखा है, तो यहाँ पर हम लगाएंगे जियो का सिम और देखेंगे कि भाई ये किस तरीके से काम करता है। तो फटाफट सामान को साइड कराते हैं, उसके बाद सेटअप करते हैं इस फ़ोन को। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर हटा लेते हैं इस स्क्रीन प्रोटेक्टर को, जैसे कि मैं यहाँ लगा देता हूँ फिलहाल अभी। और आप देख सकते हैं फ़ोन काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है देखने में। सबसे पहले अगर हम डिस्प्ले को यहाँ पर देखेंगे तो 6.1 सेंटीमीटर की आपको जो है यहाँ पर डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि अपने आप में एक कमाल की बात रहेगी। ऊपर की तरफ आपको 4G की बैजिंग दे रखी होती है, यहाँ पर आपको itel की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और कीपैड की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है एक जो है बीच में एक सेंटर बटन देखने को मिल जाती है, जो कि खासतौर पर Wi-Fi डेडिकेटेड रहती है। और बाकी आपको जो है बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आपको टॉर्च बटन दे रखी होती है, साथ में नीचे की तरफ जीरो बटन से आप किंग वॉइस ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर हैश बटन से आप जो है अपनी जो है डिवाइस की प्रोफाइल को चेंज कर पाएंगे। तो दोस्तों ये सब चीज़ें तो आगे जाकर भी देखेंगे। ऊपर की तरफ आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आप बैक में देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा कैमरा दे रखा होता है जो कि राउंडेड शेप में रहेगा। और इस कैमरा की बात करी जाए तो ये आपको 1.3 मेगापिक्सल का रहता है। और साथ में कमाल की बात तो ये है कि नीचे की तरफ आपको एक छोटा सा फ्लैश भी दे रखा होता है। यहाँ पर आपको मैजिक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और साथ में यहाँ पर आपको छोटे से स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी कमाल की साउंड आपको देंगे। और नीचे की तरफ आपको itel की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। इसे आप दो कलर में ले सकते हैं, ये मेरे पास ब्लू कलर में है, आप अगर चाहें तो इसे ब्लैक कलर में भी परचेज कर सकते हैं। तो फटाफट मैं इस फ़ोन को ओपन कर लेता हूँ। वही एकदम पुराना तरीका रहेगा फ़ोन को ओपन करने का, और कुछ इस तरीके से आप फ़ोन को ओपन कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपकी रहती है कि यहाँ पर आपको जो है ट्रिपल स्लॉट दे रखे हैं, यानी कि दो सिम लगा सकते हैं आप यहाँ पर, 4G SIM और साथ में एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। ये अपने आप में कमाल की बात रहेगी। और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर जो काफ़ी गौर करने वाली हो जाती है कि अंदर की तरफ आपको मेड इन इंडिया का टैग देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं ये फ़ोन पूरी तरीके से इंडिया में बना हुआ है, तो ये अपने लिए एक काफ़ी कमाल की बात होती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये मेरे पास जियो का सिम रहता है, जिसे कि मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ। तो वही एकदम पुराना हिसाब किताब है यहाँ पर सिम को लगाने का। और ये चीज़ कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपने माइक्रो सिम को लगा पाएंगे और इस तरीके से लगाकर आपको बस लॉक करना होगा। तो ये देखिए आपका सिम लग गया। मैं लगा देता हूँ बैटरी और फटाफट ऑन करता हूँ इस फ़ोन को, कुछ सेटअप करा लेता हूँ, फिर बात करता हूँ आपसे इसके बारे में डिटेल से।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस फ़ोन को सेटअप करा लिया है। सबसे पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत सा लुक वाइज लग रहा है, जो इसका कलर है काफ़ी अट्रैक्टिव टाइप का है। और यहाँ पर मैंने जियो का सिम डाला है अभी आपके सामने। और देखिए आप ऊपर की तरफ हो, आपको हो सकता है छोटा सा दिख रहा हो, तो यहाँ के यहाँ पर आपको जो है ऊपर की तरफ वोल्टी 4G लिखा, लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। तो ये अपने आप में कमाल की बात रहती है। वही पुराना तरीका रहेगा आपका जो है इसे अनलॉक करने का। और जियो 4G की यहाँ पर आपको जो है देख, देखने को मिल जाएगा कि भाई सिग्नल भी हमारे आ चुके हैं। तो फटाफट एक बार देखते हैं कि भाई यहाँ पर मेन फीचर्स क्या होने वाले हैं। तो एक बार चलते हैं मेन्यू में, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। कॉल हिस्ट्री वगैरह है और यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स हैं। दोस्तों बात यहाँ पर अगर हम इसकी मेमोरी की करें तो यहाँ पर आपको 64 MB की रैम देखने को मिल जाती है और 128 MB की रोम देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आप लगभग 2000 कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सेव भी कर ली, एक्सपोर्ट करा ली, हमारे सिम में ही पड़े थे। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और साथ ही यहाँ पर आप लगभग 500 SMS store कर सकते हैं, यानी कि मेमोरी यहाँ पर काफ़ी बेहतर रहती है। कैमरा का यहाँ पर आपको मेन्यू दे रखा है, तो आप यहाँ पर कैमरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेसिक लेवल पर कैमरा होता है जिससे कि आप जो है फोटो ले सकते हैं। फ्लैश भी आपको दे रखा है, तो मैंने यहाँ पर अभी ये जो सामने प्लांट रखा था इसकी फोटो ली है, तो काफ़ी खूबसूरत सा आपको यहाँ पर देखने में लग रहा होगा। तो ठीक ठाक यहाँ पर इसकी भी परफॉर्मेंस रहती है। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर itel जोन दे रखी है, जहाँ पर आपको फेसबुक वगैरह जैसे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर दो ब्राउजर्स के ऑप्शन दे रखे होते हैं, डोराडो और ओपेरा मिनी। तो यहाँ पर आप जिसमें भी चाहें उसमें ओपन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर Wi-Fi भी, भी सेट करा लिया है, तो आप इसे Wi-Fi में कुछ इस तरीके से या फिर आप अपना फ़ोन का इंटरनेट ऑन करके कुछ इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको मिल जाती है। और ये चीज़ देख के आपको बड़ा पुरानी यादें ताज़ा हो रही होंगी, क्योंकि एक ज़माना था जब हम में से बहुत से लोग कुछ इसी तरीके से फेसबुक का मज़ा लिया करते थे। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। गूगल वगैरह भी है, विकीपीडिया है, आप एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर itel जोन में देखने को मिल जाएंगी। मैसेजेस वगैरह यहाँ पर स्टोर रहते हैं। मल्टीमीडिया में अगर आप जाएंगे तो ऑडियो प्लेयर दे रखा है, एफएम का सपोर्ट यहाँ पर आपको दे रखा है। और कमाल की बात तो ये रहती है कि यहाँ पर आपको जो है ईयरफोन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हालांकि यहाँ पर बॉक्सेस में बॉक्स में दिया गया है ईयरफोन, इसके बावजूद भी यहाँ पर जो आपका एफएम रहता है वो आपका वायरलेस रहता है। तो ये चीज़ भी यहाँ पर कमाल की रहेगी। वीडियो प्लेयर भी है यहाँ पर, वीडियो रिकॉर्डर है, साउंड रिकॉर्डर के ऑप्शन है, तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। और फाइनली अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसकी हॉटस्पॉट फीचर की, जो कि काफ़ी फेमस है, तो यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से बस ऑन करिए, अपना पासवर्ड वगैरह सेलेक्ट करिए। जैसे कि यहाँ पर हॉटस्पॉट का नेम आपको दे रखा है, जो अभी बाई डिफॉल्ट है उसका पासवर्ड है। और यहाँ पर आप जो है आसानी से जो है लॉगिन करके लगभग 8 डिवाइसेस यहाँ पर आप ऐड कर पाएंगे। और बैटरी भी यहाँ पर पावरफुल है, तो यानी कि एक बेहतरीन ये Wi-Fi राउटर की तरह आपके लिए काम करेगा। लगभग 8.5 घंटों तक आप जो है इसमें Wi-Fi Hotspot की तरह आप इस फोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में ओपेरा मिनी है, जो कि अभी मैंने आपको फेसबुक लॉगिन करके भी दिखाया, तो यहाँ पर ये भी चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। साथ में यहाँ पर सेटिंग्स में भी बहुत सारे फीचर हैं, कॉल, फोन, ये सब सेटिंग्स है, तो ये सब तो आपको काफ़ी हद तक पता ही होंगी, जिन्हें आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। गेम्स यहाँ पर आपको काफ़ी सारे दे रखे हैं, लगभग यहाँ पर आपको आ, आठ गेम देखने को मिल जाएंगे जो इसमें प्री इंस्टॉल्ड रहते हैं, तो जिन्हें आप खेल सकते हैं। इंटरनेट में आप चाहें तो डोराडो यूज़ कर सकते हैं या ओपेरा मिनी यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपकी चॉइस रहेगी। बाकी यहाँ पर आपको इमेज व्यूअर दे रखा है, देखिए अभी मैंने फोटो भी खींची है तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यानी कि बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर एज अ मल्टीमीडिया फ़ोन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। एक्स्ट्रास की बात कर, बात करते हैं तो यहाँ पर टॉर्च का सपोर्ट है, तो आप इसे टॉर्च ऑन कर सकते हैं, तो कुछ इस तरीके से आपकी टॉर्च रहेगी जो कि काफ़ी सही रहती है। बाकी यहाँ पर आपको कीपैड पे शॉर्टकट भी दे रखा है टॉर्च को ऑन करने का, और ब्लूटूथ का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको दे रखा है। एक चीज़ मेरे को इसकी और कमाल की लगी है, ऑलरेडी यहाँ पर जो बैटरी बैकअप है वो बड़ा ही कमाल का है, और अगर आप इसका सुपर बैटरी सेटिंग ऑन करते हैं तो ये जो है आपकी बैटरी को एक अलग ही मोड पर ले जाता है। तो आप देख सकते हैं ब्राइटनेस भी हल्की सी इसने कम कर दी है, तो ये चीज़ काफ़ी कमाल की रहती है कि आप अगर बैटरी बचाना चाहते हैं तो बस आप स्टैंड बाई की तरह अगर इसे यूज़ कर रहे हैं तो इसका सुपर बैटरी सेटिंग्स भी आप ऑन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतर रहेगा। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी सही लगी है। और फाइनली किंग वॉइस की अगर हम बात करते हैं, और अभी मैंने इसे बंद करके रखा है जिसे कि आप यहाँ से सेट कर पाएंगे, और बस अगर आपको किंग वॉइस ऑन करनी हो तो बस कुछ इस तरीके से आप इसे करते हैं और किंग वॉइस आपकी जो है ऑन हो जाती है। इसके बाद मैं कुछ भी करता हूँ, देखिए आपको सुनाई देगा।
Messages. Sleeping. Save. Settings.
तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा कि किस तरीके से आप जिस भी आइकन की तरफ ले जा रहे हैं वही आपको सुनाई दे रहा है। अगर आप यहाँ पर नंबर भी डायल करते हैं तब भी आपको ये चीज़ सुनाई देगी। तो ये चीज़ बड़ी ही कमाल की रहती है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये किंग वॉइस तो काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट फीचर्स होने वाला है बहुत सारे लोगों के लिए। तो ये फ़ोन मुझे लगता है कि बजट में रहकर काफ़ी बेहतरीन सा हो जाता है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसे थोड़ी देर यूज़ करता हूँ, वो फाइनल रिव्यू देता हूँ आपको कि आखिर ये फ़ोन आपको क्यों खरीदना चाहिए।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखी होगी इसकी अनबॉक्सिंग को और जज किया होगा कि आखिर ये फ़ोन कैसा रहता है आपके लिए। दोस्तों अब हम यहाँ पर कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में बात करना चाहते हैं जो कि इस फ़ोन को लेने से पहले काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं। दोस्तों इस फ़ोन जो कि जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि ये एक तरीके का सुपर फ़ोन है, यानी कि ये फीचर फ़ोन से काफ़ी ऊपर की चीज़ है। सबसे पहले यहाँ पर जो पॉइंट मैं इंक्लूड करना चाहूँगा वो ये है कि नॉर्मल अगर किसी फीचर फ़ोन को देखते हैं तो वहाँ पर आपको 2G का सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन ये फ़ोन आपको 4G provide कराता है। और आज की तारीख में मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी 2G पर फ़ोन नहीं चलाना चाहता। हालांकि यहाँ पर 2G, 3G और 4G तीनों के ऑप्शन है, लेकिन 4G का पॉइंट होना काफ़ी हद तक इसके लिए एक गेम चेंजर रहता है। तो ये एक पॉइंट मुझे इस फ़ोन का काफ़ी बेहतर रहता है, यानी कि अगर आप इसका इस्तेमाल कॉलिंग के लिए करना चाहते हैं, मैसेजिंग के लिए करना चाहते हैं, तो काफ़ी सटीक चीज़ होने वाली है ये आपके लिए। इसके बाद अगर मैं आपको कुछ पॉइंट्स गिनाऊँ कि इस फ़ोन की सबसे बेहतरीन फीचर्स क्या होंगे, तो वो यहाँ पर होता है दोस्तों, यहाँ पर Wi-Fi और हॉटस्पॉट का सपोर्ट होना। दोस्तों अगर आप नॉर्मल इसमें इंटरनेट यूज़ करना चाहते हैं, ब्राउज़ करना चाहते हैं, तो आप इसे Wi-Fi से कनेक्ट करा सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आप इसका इस्तेमाल एक छोटे से Wi-Fi राउटर के तौर पर करना चाहते हैं तो दोस्तों ये आपको आठ डिवाइसेस का सपोर्ट देता है, यानी कि बस इसमें आपने सिम डाला, इंटरनेट ऑन किया, हॉटस्पॉट ऑन किया, जिसके बाद कहीं ना कहीं आप इसे अदर फोन्स में भी इंटरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो कहीं ना कहीं ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है इस फ़ोन की, जिसकी वजह से मैं तो काफ़ी हद तक रिकमेंड करूंगा कि आप इस जो है फ़ोन को ज़रूर से परचेज़ करें अगर आप कोई एक ऐसा फ़ोन चाह रहे हैं जिसे कि आप जो है एक लंबे बैटरी बैकअप के तौर पर इस्तेमाल करना चाहें। और दोस्तों बैटरी बैकअप की बात हो ही रही है तो मैं यहाँ पर एक ये भी पॉइंट डालना चाहूँगा कि भाई 24 डेज़ का स्टैंड बाई टाइम, ये कोई छोटी बात नहीं है। आ, मैंने शुरुआत में भी आपको बताया था इंट्रो में ही कि अगर आप एक ऐसा फ़ोन चाह रहे हो जिसका बैटरी बैकअप काफ़ी लंबा हो तो ये फ़ोन बॉस आपको वो चीज़ देता है जहां पर आप इसे जो है एक लंबे समय तक इस्तेमाल कर पाएंगे। हालांकि ये चीज़ आपके यूज़र्स पे होती है कि इसकी बैटरी कितनी चलेगी, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस इसकी बैटरी के मामले में काफ़ी बेहतर होने वाली है। तो ये फ़ोन मेरे को इस चीज़ में भी काफ़ी सही लगा है। तो कमेंट करके आप भी बताइएगा कि आपको इस फ़ोन का लुक कैसा लगा है, इसके फीचर्स कैसे लगे हैं, और प्राइस की अगर हम बात करें तो उसके बारे में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी, लेकिन लगभग प्राइस आपका जो है तेईस सौ के आसपास देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप ऑनलाइन चाहें तो ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी कमाल के फीचर्स इस फ़ोन में देखने को मिल गए हैं और मैं भी इसका इस्तेमाल एक स्टैंड बाई फ़ोन के तौर पर करने वाला हूँ, जहाँ पर मैं एक सिम डालूंगा और आराम से कॉलिंग, मैसेजिंग वगैरह के लिए इसे बड़ी ही ईजिली इस्तेमाल करूँगा। तो अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन ज़बरदस्त वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए दोस्तों हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।